फॉक गुल दावदे के लिए बहुत जरूरी है लेकिन कब जब यह कलियों पे होती है तब ब्लूम होने के बाद फॉक की जो है इनको कोई जरूरत नहीं होती है उल्टा क्या है असर जो है इन पे बुरा पड़ता है वो किस कैसे तो जैसे जैसे देखिए फॉक इसमें जो होग जादा जो है फॉकिंग होई थी अभी टाइम हो रहा है नाइन एम अभी जो है थोड़ी बहुत देखिए तो जब यह गुल दावदी कलियों पे होते है ना तब फॉक की बहुत जरूरत होती है और कलिया भी जो है बहुत हेल्दी जो है ब्लूम होती है लेकिन ये झार जारा है हपता अब यह धीरे धीरे क्या है फिराव रहे हैं क्लर हो रहे हैं पहले इतनु अच्छे तरीक Bardzo था इनका व्राइट बिल्कुल अब धीरIns हो रहा है अब देख यह तो बिल्कुम ही वाइट हो गया है Pig & This जो में कलर में ना ना यह था यह भीलुकव क्ण लग रहे हैं यह देखिए कुछ इस तरीके से इंगा कलर था यह जो है तुछ लाइट में है डाक परपर में थे बिल्कुल यह वाइट हो गया है और यहां भी देखिए यह जो पॉम-पॉम हो यह तो सबसे पहले यह बुलूम हुआ था यह तो पूरा पूरा ही स्पेंट हो और यह तो मैंने कल देट में गुल्दादी पर कुछ काम किया है वह यह काम कि थे जो पूल ज्यादा जो है नहीं इंको नहीं था पूल जो हमें के हमें वह इसलिए क्वर्च स्वाइट कर दो भी तक जो है निची से जो है सकर्स विगरा जो है आप मुझे दिखाई नहीं जैसे इनकी निव ग्रोथ हो जाएगी क्या है मैं उनको उपर से कट कर दूंगी या फिर चाहें तो हम सीप इनकी जो है यह यह जितने भी सुखे फूल है इनको ही जो हम हटा सकते हैं इस तरीके से तो यह काम जो है मैं आज की डेट में कर लोंगी लेकिन कल की डेट में मैंने दिखा देतीम सबसे पहले यह देख़ें जितने भी सुख गये थे जो मैं तशले में लगा रखे थे उनको क्या है मैंने हटा दिये थे यह ले 92 जो हैर भ बहुत वाहां शारे थे कुछ मैंने यूज कर लीह उन्यूज कि seul के यूज कर लिए हैं यह भी आपको बताती और जो भी नम्हें मिट्टी थी गंबले में जिसमें लगे हुए थे वह क्या है मदर प्लांटी थे यानिर्व फक्रशने के पोदे इसलिए मैंने मिट्टी को निकालके कुछ इँस तरीके से कही अगा है तकाउन्य सान Siyaon तो वो खतम हो जाएगा वैसे जो पिछले पिछले साब की मिट्टी थी उसमें सनेल का सब्सक्राइब बहुत्स ज्या लाए नहीं जाए इस लागी थी मिट्टी कहीं से खराब आ गई थी इसलिए कि मैं इसको पूरे प्रोपर जो है अच्छेतर किसे सुखाऊंगे इसमें प पहाल के जब यूज करना होगा तो इसमें नीम खली जरूर मिलाओंगी या फिर फंजिसा या ट्राइकोडर्मा जिसे मिट्टी में फंगस ना पन अपने पार और चलिए यह तो काम मैंने दिखा दिया कि यह मैंने किये हैं गुल्दावदी के कुछ गंबलों को मैंने खाली क किये हैं तसलो को खाली किये हैं मिट्टे को या पर ड्राइब होने के लिए चोड़ दिया है और कुछ है जो अभी इस्तमाल हो जाएंगे कंपोस्ट में जाएंगे या फिर इनको लिक्विड कंपोस्ट भी बना सकते हैं तो यहां पर दिखा रही हैं आपको यह देखिए इसमें लगे हुए थे पॉम पॉम वराइटी के यलो क्लर इनको मैंने निगाल दिये हैं और इसमें मैंने लगाए हैं पिटूनिया यह देखिए वान टू त्री फॉर फाइफ सिक्स प्लाटमनी कठे लगा दियें कि यह तसला बहुत बड़ा है और बात करी सिडलिंग का पॉम सिरलिंग के निए आप तो मेरे गाडन में जया हुँ है मेरे यादत है जो भी पॉधों कहां पॉधे कर दिया हूं जिससे किया अपने अभीश हो जाते हैं और मुझे मिलते रहते हैं और इस इस बीट तसलेम मैंने सिंट्लिंग की है यहां पे फालॉक्स का किंग है अन्वे हो जाता और इनको कहले प्रहा हुआ और इसमें चेफिल बीग वेडियो भी यह जो हेरसेसे 2 बीजी लगाई अ तो जिसमें लगा था इसकी नाइड टो सब्सक्राहब इसके भी नाइस सब्सक्राइब motivated अचसे ग्रोथी कोईद इस यह जो हु़ा इसलिए कहा है मैंने इसको जो है कंटेणर दीया है इस्पेसल और वैसे इसको लगाने के लिए कोई रिक्वार्मेंट नहीं है लेकिन जो ब्यूट्टी देखने में अच्छी लगती है तुम्हें जो है लगा दिया ता आप सोज़े खास को भी लगा रखा तो हांजी भाई मैंने फूल भी लेखा तार। में लेखा आहें दिफूल हैं क्योंको त्रूल अल्ग पांच रिकूल ने को आयो मैंने लास्ट इर के जो पॉच्छुला का लास्ट बोलीए पॉच्छूला का के जो पॉधि पॉधि नीयर फ्री कह सेथेज़ ll m है मैंने इनको जो है लगा दिये हैं ताकि यह कलर जो है मेरे पास रहे हमेशा रहे तो इस तरीके से क्या है आप किसी भी वीज को तोड़के अपने किसी भी गंबले में फैलाइए आपको फ्री में जो है पौध है रेडी में लेंगे और दूसरा देखें यह यह भी लास्ट फैब में लाइखे तो इस में क्या मैंने कलकिने प्रोन कर दी हैं अब इन खाद देना बाकि है खाद देंगे अगर फूल लेना चाहते हैं दुबारा तो मैं देखती हूं माने बिख boxer करती हैं मुझे ऐनको निकाल कर अपने पाषरें उनको इनको शेव करना है तो अभी य कि लो जो जो घ्या है एक एक तो मरी तो इन स्य वोलागिक उसकल तोन में को यहां इना प्लेस कर दिया ताकूHow एक उसक्ट लूस्ट है और दीज और उसका उसमें चाहिए ठीक सब्सक्राइब बना पाऊ और इस सब क्या है कि मेरे साथ पंगा क्या हुआ कि मैंने क्टिंग जो है बहुत है बहुत फेले लगा दिथी और बहुत पहरे मिरे एस से मेने सेव करना है इसलिए मैने छोड़े रख़ा और इनके जो बेबी प्लांट है सकर्स है थोड़े बड़े हो जाए तब मैं इनको रिमूब करूंगी तो इस तसलिक को मैंने बचा के रखना है यह कलर अगले साल के लिए कि तो इसकंतों आपने काटे है और यलो कि यह लगा तो इसे भी कम करें आप माग करना न हम पूले कार जरूर रही हिनले ही दो बाद में पता नहीं चलता कि कौशलर जो हमने कटिंग लगा लगा दी तो मैंने ना कि यह ने को आई दानाकिे तो इक मेरो ज्यादा यह पेड़ा साफ करी ना पास जो है जा देख रहे हैं यहाले कलर जो उर्रैंज में हैं यह वाले इसमें डो कद लर लगे हैं यह देखते कितने प्यार है इनको से अक्र कर रखना और यह अगले साल के लिए और यह तो मैं नियू पर्चेस का क्लिक आई हूँ जैसे आपको पहले ही पता रख्या है और यह अब देखिए कलर जा रहा है बाद मुझे पता चले का कौन सा कलर है तो भी मैं मार्किंग करने है और इसका भी गमला मैंने खाली किया था वहां पर पड़ा आपको प्रश्चा नियूंगा लेकिन थोड़ा सा यह और इंज शेड में आ गया ना यह थोड़ा सा अच्छा लग रहा है इसलिए यह हपते तक तो यह रहेगा उप उसके बाद मैं हटा दूंगी तो यह जो है मैंने कल की डेट में काम किये थे जो मैंने आपके साथ शेय जो है इसे मैंने पहले बहुत जल्दी जो है इस पें ट्रांस्प्लांट कर दिया थे जिसके वज़से यह जो है कलिया जो है अब यह दो दिमें ब्लूम हो जाएंगी वाइट कि आपको दिखाया कि मेरे पास जो है और देखिए अभी भी नन्हे न्हें पौधे कितने सारे बिटुनिया के तो बताइए कितने ज्यादा पौधे जो है बन जाएंगे यह चोटी चोटी अभी जर्मिनेट हो रहे हैं यह यह मैंने लगाए नहें भी अपने आप उगे हुए अब देखिए गेंदा के मैंने यहां फैलाए हुए अब देखिए सारे के सारे उग्या है तो बीज लगाने के लिए किसी अलग से घंबले के रिख्ट नहीं है मैं जिस मर्ज इंपने में हो मैं उसमें पेक देती हЙं मेरी गोल्डे कोii si springie बिंस ब्रव्क है तो बी लगा दूंगी और बाकी यह देखिए velvet बिंस बहुत जल्दी बनने वाले हैं फूल कितने प्याले लग रहे हैं वाइट वाइट देखिए अब यह घजानिया का मेरा पौधा जिनको एक तु मैंने बीज से लगाया थे यह लगाया थे बीज से पांच शे तूगे थे लेकिन सर्वाइब नहीं कर पाए एक ही बचा तो एक मैंने लगा दिया दो यह अनर्शी से पर्चेस के लिए थे इसी कंडिशन में यह खिलता है लेकिन अब क्या है थोड़े सी इनकी हालत खर रहा आप देखिए अब यह दिरे-दिरे सेटल हो जाएंगे तो अच्छी तरीके से बुलूम होंगे और जो भी इसके स्पे अब बच गया है और यह देखिए जो पैग होते हमारे कैरी बैग कर बैग बोली सूटकेस वाले बैग होते हैं इनमें मैंने रखा हुआ है बीजों को लगाने के लिए देखिए अब इसमें चिल्ली के मैंने बीज लगा हैं यह भी अच्छा तरीके से जर्मियट होगे करेंगी ऑैसी नहीं है और हो शूट को भीजों के लगा रखा हुँ है तागि मैं अन्स्टेशियम में और यह चाअफरी राइडी सिद्लिंट कीथि वहाँ पिया पे और पर एड़ी है इसमें से निकाल के और लगाने मैं आ निकाल कर और है llevy डिया रखे तो यहां पर देहलीया के जो फेस है सन के तरफ है देखिए अब यह अप्टरून में हमारे इधर साइड में आ जाएगा बीच में सेंटर में आ जाएगा अभी सन इस से नुकलते हैं उदर से फेस जैसे उदर है तो डेहलीया के फूल भी जो है सनफलार की दरा जो है आए ताकि गार्डंग जो हमेशा पूलों से जो है भारा रहे बाइबाइब टेक क्यार